The master Prakash classes YouTube channel आप सभी लोगों का स्वागत करता है। इस वीडियो लेक्चर के माध्यम से हम लोग उत्तर प्रदेश राजस्व लेखपाल के लिए सामान्य ज्ञान के टोटल 25 प्रश्नों का प्रैक्टिस सेट सॉल्व करने वाले हैं। लेकिन प्रैक्टिस सेट लगाने से पहले आप सभी लोगों से कुछ महत्वपूर्ण बातें करना आवश्यक है। जैसा कि आप सभी लोगों को पता है, यह लेखपाल जो भर्ती है ये दो तीन सालों के इंतजार के बाद आई है, इसलिए इस अवसर को हमें जाने नहीं देना है। हमें अपनी तैयारी को इस प्रकार से करना है कि कोई कोर कसर बाकी ना रह जाए। अगर आप सभी लोग अपनी तैयारी के लिए कोई बुक खरीदने की सोच रहे हैं तो चक्षु पब्लिकेशन आपकी सारी ज़रूरतों को पूरा करता है। चक्षु पब्लिकेशन एक प्रतिष्ठित ब्रांड है। इन्होंने लेखपाल भर्ती के लिए स्पेशल किताबें निकाली हैं, जिसमें आप सामने देख सकते हैं इनकी जो बुक है ग्राम समाज के लिए भी बुक है, और ये आपका प्रैक्टिस सेट है, और जो आपका संपूर्ण सिलेबस है जिसमें आपका गणित है, सामान्य ज्ञान है, हिंदी है और ग्राम समाज और विकास, ये पूरी चीज़ों को ये वाली बुक तीसरी बुक कवर करती है। तो इस प्रकार अगर आप लेखपाल भर्ती के लिए किसी बुक के बारे में सोच रहे हैं तो चक्षु पब्लिकेशन एक अच्छा विकल्प हो सकता है। ये आपकी सारी ज़रूरतों को पूरी करता है। आप अपने नज़दीकी बुक स्टोर से चक्षु पब्लिकेशन की किताबों को खरीद सकते हैं। यह एक प्रतिष्ठित ब्रांड है और इनके द्वारा एक अच्छा मटेरियल दिया गया है लेखपाल भर्ती के लिए। जैसा कि हम लोग अगर ग्राम समाज की इनकी बुक देखेंगे तो उन्होंने लगभग लगभग पूरा सिलेबस कवर किया है। उनके बुक की सबसे अच्छी बात यह है कि ये इनकी बुक की स्टार्टिंग में है। इनके बुक की सबसे अच्छी बात यह है कि ये जो कोई टॉपिक यहाँ पर आप पढ़ रहे हैं उसके जो वन लाइनर प्रश्न हैं उनको आप उसी टॉपिक के अंत में देख सकते हैं। जैसे कि अगर हम लोग यहाँ पर देखें, ये पहला टॉपिक इनका स्टार्ट होता है, उत्तर प्रदेश राजस्व विभाग के बारे में सारी चीज़ें बताई गई हैं। अब इससे संबंधित जो भी आपके वन लाइनर प्रश्न बनेंगे, छोटे-छोटे प्रश्न बनेंगे, वो सारी चीज़ें आप यहाँ पर नीचे देख सकते हैं कि इनके कौन-कौन से प्रश्न बन रहे हैं। ठीक है, ये देखिए यहाँ पर पूरा टॉपिक ख़त्म हो जाता है और पूरे टॉपिक को उन्होंने वन लाइनर के रूप में कवर कर लिया है। तो अगर आप वन लाइनर प्रश्न भी पढ़ लेंगे तो भी आपके लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी रहेगा। तो अपने नज़दीकी बुक स्टोर से अगर आप कोई बुक खरीदना चाहते हैं तो चक्षु पब्लिकेशन एक अच्छा विकल्प हो सकता है, आप वहाँ से खरीद सकते हैं। तो चलिए, ये तो हो गया कुछ काम की बातें। आप अपने प्रैक्टिस सेट को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं प्रैक्टिस सेट का अपना पहला प्रश्न।
चलिए देखते हैं आज का पहला प्रश्न। आज का पहला प्रश्न में पूछा गया है, चंद्रगुप्त मौर्य के इस प्रसिद्ध राजनीतिक सलाहकार को सभी नामों से जाना जाता था, केवल एक नाम से नहीं जाना जाता था, वो कौन सा नाम है ये बताना है। तो चारों ऑप्शन आपके स्क्रीन पे दिख रहा है, कमेंट करके आप लोग आंसर देने का प्रयास करें। तो इसमें चाणक्य, विष्णुगुप्त और कौटिल्य के नामों से जाना जाता था इनको। इनके तीन नाम थे जो इनके राजनीतिक गुरु थे चंद्रगुप्त मौर्य के। लेकिन यहाँ पे समुद्रगुप्त जो है ये ऑप्शन इनके नामों से नहीं जाना जाता था। समुद्रगुप्त यहाँ पे ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा। ठीक, तो डी ऑप्शन सही होने के साथ चलते हैं अगले प्रश्न पे। इसमें कहा गया है योग दर्शन के प्रवर्तक कौन थे?
आज के प्रश्न आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो योग दर्शन के प्रवर्तक कौन थे ये बताना है इसमें। तो यहाँ पे महर्षि पतंजलि जी योग दर्शन के प्रवर्तक थे। ऑप्शन सी यहाँ पे बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा आपका। इसी के साथ अगला प्रश्न लेते हैं। अगले प्रश्न में है कि किस, किसे भारत में राजनीतिक सुधारों के लिए आंदोलन शुरू करने वाले भारतीय नेता माना जाता है? ये अच्छा प्रश्न है। यहाँ पे स्पेसिफिक क्या नाम भरा जाएगा जो भारत में राजनीतिक सुधारों के लिए आंदोलन के रूप में, नेता के रूप में पहचाने जाते हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका राजा राम मोहन राय बी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। ये भारत में राजनीतिक सुधारों के लिए जो आंदोलन शुरू करने वाले भारतीय थे ये राजा राम मोहन राय ही थे। ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर होगा। इसी के साथ अगला प्रश्न है, लॉर्ड डलहौजी ने अवध को कब कब्जे में लिया? लॉर्ड डलहौजी के द्वारा अवध को कब्जे में जब लिया गया था तो वो सन कौन सा था, यही बताना है इस प्रश्न में। 1856 सन था, जो कि ऑप्शन नंबर आपका भी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। इसी के साथ बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ, और अगले प्रश्न में है आर्य समाज की स्थापना किसने की थी? तो यहाँ पे आर्य समाज की स्थापना जो किया गया था वो स्वामी दयानंद सरस्वती के द्वारा किया गया था। ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी आपका राइट आंसर होगा। और यहाँ पे जितने भी ऑप्शन के रूप में हैं सभी ने किसी न किसी समाज की स्थापना किया है, ठीक है, ये भी आप लोग याद कर लीजिए यहाँ पे, लेकिन ऑप्शन सी आपका सही होगा। इसी के साथ बढ़ते हैं अगले प्रश्न पे। चिल्का झील स्थित है तो किस राज्य में स्थित है चिल्का झील, आपको ये बताना है। चारों ऑप्शन आपके स्क्रीन पे हैं, आप लोग भी कमेंट करके अपने उत्तर देने का प्रयास करते रहें जिससे आप लोग को भी आंसर याद होता चले। तो पहला ऑप्शन है पश्चिम बंगाल, दूसरा आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, तमिलनाडु। तो चिल्का झील जो पड़ता है वो आपका पड़ जाएगा उड़ीसा में। सी ऑप्शन यहाँ पे उड़ीसा सही होगा। इसी के साथ अगला प्रश्न है, पश्चिमी विक्षोभ जिस कारण उत्तर पश्चिम भारत में बारिश होते हैं उसकी उत्पत्ति स्थल कौन सी है? अच्छा प्रश्न है। तो यहाँ पे भूमध्य सागर से उठी सुनामी हवाओं को ही पश्चिमी विक्षोभ के रूप में जाना जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन जो सही होगा वो भूमध्य सागर आपका सही हो जाएगा। यहीं के जो मानसून उठते हैं तूफानी हवाओं के द्वारा जो आते हैं उसी को लो, हम लोग पश्चिमी विक्षोभ जो है कहते हैं, ठीक है, ध्यान रखिएगा। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे भूमध्य सागर सही हो जाएगा आपका। अगला प्रश्न है, ग्रीनलैंड कहाँ स्थित है?
तो यहाँ पे आपका ग्रीनलैंड जो है ये पूरे विश्व का सबसे बड़ा द्वीप है और यह अमेरिका और यूरोप के बीच में उत्तरी अटलांटिक महासागर में स्थित है। तो कि ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी उत्तरी अटलांटिक सही हो जाएगा आपका, उत्तरी अटलांटिक महासागर में स्थित है। ठीक, तो यहाँ पे डी ऑप्शन सही होने के साथ बढ़ेंगे अगले प्रश्न पे। इसमें किसी विशेष भौगोलिक क्षेत्र में पाए जाने वाले पशु साम्राज्य को कहते हैं। तो जो भौगोलिक क्षेत्र में पाए जाते हैं उसको फाना कहा जाता है। बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। इसी के साथ अगला प्रश्न है, कौन सी नदी पूरब पूर्वी चीन सागर में बहती है? तो यहाँ पे पूर्वी चीन सागर में बहने वाली नदी का जो नाम है वो आपका यांगसे, यांगसी, यांग, यांगसे के नाम से यहाँ पे सही हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर डी में आपको लिखा गया है। ठीक है, और अगर बात करते हैं सभ्यता का पालना भी जो है इसी को कहा जाता है। ठीक, चलिए इसी के साथ बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, इसमें से कौन सा भारत में पश्चिमी राज्य की तीन स्तरीय प्रणाली में एक स्तर नहीं है? तो पंचायती राज में जो तीनों स्तर हैं वो आपके स्तर हो जाएंगे, ग्राम पंचायत, पंचायत समिति और जिला परिषद। यहाँ पे नगर परिषद जो है ये आपका इसके अंतर्गत नहीं आएगा। डी ऑप्शन यहाँ पे सही होगा क्योंकि यहाँ पे एक स्तर नहीं है उसके विषय में पूछा गया है। इसी के साथ डी ऑप्शन सही होने के साथ बढ़ेंगे अगले प्रश्न पे, और अगले प्रश्न में है संविधान सभा के पहले अध्यक्ष कौन थे? अच्छा प्रश्न है, आप लोग आंसर देने की जो है कोशिश करते रहें जिससे कि आंसर याद होता चले। तो सबसे पहले बात करते हैं संविधान सभा की पहली बैठक की। तो पहली बैठक 9 दिसंबर 1946 को होती है और इसी में जो अध्यक्ष के रूप में चुना गया था वो डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को जो है चुना गया था और ये अस्थायी सदस्य के रूप में इनको चुना गया था, ये भी ध्यान रखिएगा। लेकिन यहाँ पे जो कहा गया है प्रश्न में संविधान सभा के पहले अध्यक्ष के बारे में कहा गया, अस्थायी अस्थायी से मतलब नहीं है। तो पहले अध्यक्ष जो चुने गए थे वो आपके डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा चुने गए थे। लेकिन यहीं पे अस्थायी की बात करता तो 11 दिसंबर, दो दिन बाद इसके 11 दिसंबर 1946 को राजेंद्र प्रसाद जी को अस्थायी अध्यक्ष के रूप में चुन लिया गया था। ठीक, लेकिन यहाँ पे पहले की बात किया जा रहा है तो बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा, कंफ्यूज नहीं होना है। और इसी के साथ बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, एक रुपये के नोट पर किसके हस्ताक्षर होते हैं?
तो यहाँ पे एक रुपये के नोट को अगर छोड़ देते हैं तो जितने भी नोट अपने भारत में वर्तमान में मुद्रित यानी प्रचलित हैं उस पे सभी पे आरबीआई जो गवर्नर होते हैं उनके जो है यहाँ पे जो पहला ऑप्शन है आरबीआई बैंक, रिजर्व बैंक के गवर्नर जो होते हैं उनके हस्ताक्षर होते हैं। लेकिन एक रुपये के नोट पे जो हस्ताक्षर होता है वो आपका जो हस्ताक्षर होता है वो वित्त सचिव का होता है। ठीक, बी ऑप्शन यहाँ पे सही होगा। इसी के साथ बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ और इस प्रश्न में कहा गया है किस राज्य में भारत में जनसंख्या का घनत्व सबसे कम है। तो यहाँ पे 2011 की जनगणना के अनुसार तो, तो जो जनसंख्या घनत्व सबसे कम है वो आपका अरुणाचल प्रदेश है। डी ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, जो कि 17 व्यक्ति यहाँ पे अगर देखा जाए तो 17 पर्सन जो है वर्ग किलोमीटर के हिसाब से था। ठीक है, चलिए अच्छा प्रश्न था। इसी के साथ अगला प्रश्न है, दो व्यक्तियों के वार्तालाप में आवाज़ का डेसिबल स्तर कितना होता है? जब दो व्यक्ति आपस में बात करते हैं तो उनके बीच जो डेसिबल का स्तर होता है वो कितना होता है, यही बात यही बताना है इसमें। तो यहाँ पे उसका स्तर जो होता है लगभग 30 डेसिबल के बराबर होता है। सी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर होगा। ठीक है, और वहीं पे साथ अगर जोर जोर से बातचीत करने की बात करते हैं तो 50 से 60 के मध्य होता है और सायरन जो बजता है आपका वो 110-20 होता है। ठीक है, लेकिन सबसे अगर अधिक की बात करते हैं तो जो मिसाइल हमारी छोड़ी जाती है उसमें सबसे अधिक तेज़ आवाज़ होती है। कभी-कभी पूछ लिया जाता है कि सबसे अधिक डेसिबल स्तर जो है किसका होता है, तो मिसाइल की होती है। मशीन गन, मिसाइल ये सारे होते हैं। ठीक, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगले प्रश्न में कौन सी भौतिक राशि अन्य से भिन्न है? तो यहाँ पे ये बल जो है सबसे अधिक भिन्न है। सी ऑप्शन आपका राइट आंसर होगा। इसी के साथ अगला प्रश्न है, पीयूष ग्रंथि पाई जाती है। पीयूष ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि के नाम से भी जाना जाता है और ये जो पाई जाती है आपके मस्तिष्क के नीचे पाई जाती है। ऑप्शन नंबर पहला ही बिल्कुल राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, कंप्यूटर वायरस है। तो अड़सठ का ऑप्शन नंबर जो सही हो जाएगा, कंप्यूटर वायरस जो है वो आपका पहला ऑप्शन, ऐसे कंप्यूटर प्रोग्राम जो स्वयं की प्रतिलिपियां बना सकें। ठीक, तो पहला ही ऑप्शन ये एक वायरस के रूप में है, ऑप्शन नंबर पहला इसका राइट आंसर हो जाएगा। वहीं पे अगर वायरस के पूरे नाम की बात करते हैं तो यहाँ पे होगा vital information resources under siege. ठीक, ये भी ध्यान रखिएगा। चलिए इसी के साथ अगला प्रश्न है, परितंत्र के दो मूल घटक कौन से हैं?
तो यहाँ पे जो परितंत्र के मूल घटक हैं वो पौधे और प्राणी हैं। पहला ही ऑप्शन यहाँ पे आपका राइट आंसर होगा। माफ़ कीजिएगा, ये पौधे और प्राणी जो हैं ये तो इनके अंतर्गत ही आएंगे। बी ऑप्शन जो है जीवीय और अजीवीय के अंतर्गत, ठीक है, बी ऑप्शन सही होगा। ठीक है, ध्यान रखिएगा, पहला ऑप्शन नहीं सही होगा क्योंकि ध्यान नहीं था, बी, बी जब देखे तो ध्यान आया। जीवीय और अजीवीय के अंतर्गत ये सभी आ जाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पे बी ऑप्शन आपका राइट आंसर होगा। इसी के साथ अगला प्रश्न है, कौन सी नदी उत्तर प्रदेश में बीहड़ों यानी रेवनी का निर्माण करती है? आप लोग को मालूम ही है, तो जो बेहड़ का या विहन, रेवनी का निर्माण करते हैं वो नदी है आपकी यमुना नदी। ऑप्शन नंबर पहला ही यहाँ पे सही हो जाएगा। ठीक है, ये उत्तर प्रदेश में बीहड़ का निर्माण करती है। इसी के साथ अगला प्रश्न है नाबार्ड। अच्छा प्रश्न है, नाबार्ड इंपॉर्टेंट प्रश्न के रूप में है, याद कर लीजिएगा। ठीक है, अभी किसानों का जो आंदोलन हो रहा था पूछा जा सकता है इस प्रश्न, क्योंकि ये नाबार्ड का जो कार्य है वो किसानों के प्रति ही है। ठीक, जिसमें नाबार्ड की अगर पूरे फुल फॉर्म की बात करते हैं तो national bank for agriculture and rural development इसका पूरा नाम है। तो यहाँ पे बी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। ठीक, यहाँ पे विस्तृत रूप भी इसका पूछा गया था। इसी के साथ बढ़ते हैं अगले प्रश्न पे। वर्ष उन दो हज़ार इक्कीस बाईस में भारतीय अर्थव्यवस्था के लिए अनुमानित वृद्धि दर कितनी है? तो चलिए कमेंट करके आप लोग आंसर बताइए, इसका कौन सा आंसर सही होगा। तो यहाँ पे ऑप्शन जो है सही आपका डी होगा, 10 से 12 प्रतिशत अनुमानित वृद्धि दर लगाई गई है वर्ष 2021 और 22 के लिए। ठीक है, यहाँ पे डी ऑप्शन आपका बिल्कुल राइट आंसर होगा। इसी के साथ अगला प्रश्न है, गरीब कल्याण रोजगार अभियान का शुभारंभ कब किया गया? तो इसका शुभारंभ जो किया गया वो 20 जून 2020 को किया गया था। पहला ही ऑप्शन यहाँ पे आपका राइट आंसर होगा। और पहला ऑप्शन सही होने के साथ अगला प्रश्न देखा जाए। अगले प्रश्न में है, 20 सितंबर 2021 को किस स्थान पर भारत नेपाल संयुक्त सैन्य प्रशिक्षण अभ्यास सूर्य किरण आयोजित किया गया? तो जो भारत और नेपाल के बीच युद्ध अभ्यास हुए हैं उसका नाम है सूर्य किरण, ये भी याद रखिएगा। लेकिन ये कहाँ पे आयोजित हुआ वो उस स्थान का नाम भी बताना है, क्योंकि इसमें वही पूछा गया है। तो ये आपका पिथौरागढ़ उत्तराखंड में जो स्थित है वहीं पे आपका ये हुआ है। ठीक, तो पहला ऑप्शन पिथौरागढ़ यहाँ पे सही हो जाएगा। इसी के साथ अगला प्रश्न है, कपूर महसीर को राज्य मछली किस राज्य के द्वारा घोषित किया गया है? तो कपूर महसीर मछली जो है वो किस राज्य का ये बताना है। चलिए बताइए इसका आंसर कौन सा होगा 75 का। तो इस कपूर महसीर को राज्य मछली के रूप में जो घोषित किया गया है वो आपका पहला राज्य सिक्किम ही सही हो जाएगा। ठीक है, तो सिक्किम सही हो जाएगा इसका पहला ऑप्शन। और यहाँ पे 75 नंबर के बाद जो है हम लोग 25 प्रश्नों को यहाँ पे सॉल्व कर चुके हैं। तो 25 प्रश्नों में आपके कितने प्रश्न सही बन रहे हैं आप लोग कमेंट करके अवश्य बताएंगे। और जो प्रश्न आपके छूटे हुए हैं ये अगले प्रैक्टिस के माध्यम से हम लोग देखेंगे। ठीक है, ध्यान रखिएगा, आप लोग ऐसा मत सोचिए कि ये प्रैक्टिस नहीं कराया जाएगा। छोटा-छोटा वीडियो 7-8 मिनट का बना देते हैं जैसे आप लोग को प्रैक्टिस होता चले। ठीक है, चलिए मिलते हैं अगले प्रैक्टिस सेट में। तब तक के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, वीडियो को शेयर करते रहिए और अपने मित्रों को भी बताइए हमारे चैनल के बारे में, जिससे उनको भी प्रैक्टिस सेट का लाभ मिल सके। चलिए मिलते हैं अगले प्रैक्टिस सेट में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।